अब बच्चों डायग्राम सारी डिफाइन करने के बाद देखिए मैं इसका कोई भी एक पार्ट ले लेती हूँ, लेफ्ट हैंड साइड में से पहला भी ले सकती हूँ, दूसरा भी ले सकती हूँ, तीसरा भी ले लेती हूँ, कोई एक पार्ट लूँगी उसको दूसरी साइड के इक्वल शो करवा दूँगी, तो बाकी दो के लिए सिमिलरली वाला प्रोसेस हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, इन्होंने आपकी बुक में बच्चों थर्ड वाला पार्ट लिया हुआ, मैं थर्ड पार्ट के रिस्पेक्ट से आप लोग इसको प्रूव करोगे और फर्स्ट टू के रिस्पेक्ट से बता दोगे, एज इट इज़ वही चीज़ बन जाती है। थर्ड पार्ट में ए थ्री वाली टर्म थी, आपने वो ए थ्री वाली टर्म लिखी, डी वी आपको पता है, D X D Y D Z ये तीनों एक्सिस होंगे क्योंकि वॉल्यूम इंटीग्रल में तीनों प्लेन की बात हो रही होती है। आप बच्चों इसकी इंटीग्रेशन अब इस वाली टर्म के रिस्पेक्ट से पहले करोगे, इसके ऊपर देखें अब जेड के रिस्पेक्ट से हम लिमिट डिफाइन कर देते हैं। हमने जेड कहा था हमारे पास दो फंक्शन है, लोअर सरफेस के लिए एस वन के लिए ये वाला था, अपर सरफेस के लिए ये था, तो अपर लिमिट ये आ गई, लोअर लिमिट ये आ गई आपके पास। आप इसकी इंटीग्रेशन करोगे, इंटीग्रेशन डेरिवेटिव को कैंसिल कर देगा, ए थ्री रह जाएगा और साथ में अपर लोअर लिमिट रह जाएंगी। आप जेड की जगह पे अपर लिमिट पुट करोगे, माइनस जेड की जगह पे लोअर लिमिट पुट करोगे, इसको इक्वेशन नंबर वन का नेम दे दोगे। अब देखो बच्चों ये तो सिंप्लीफाई हमने करके इसको ऐसे लिख दिया। अब यहाँ पे दोनों सरफेस के रिस्पेक्ट से हमारे पास एंगल डिफरेंट आ रहे हैं। पहले सेम एंगल होता था तो हम सेम एंगल के रिस्पेक्ट से बता देते थे कि के डॉट एन हमारे पास इक्वल टू वन है, लेकिन अब यहाँ पे अगर हम अपर सरफेस की बात करें तो अपर सरफेस में हमारे पास के डॉट एन टू था और ये दोनों सेम डायरेक्शन में थे, सेम डायरेक्शन में थे तो हमने कहा था इन दोनों का जो एंगल है वो गैमा टू बना था। तो अगर किसी पर चीज़ की प्रोडक्ट आपके पास बच्चों लीजिए, ये यूनिट Vector है आपके पास, फर्स्ट का मोड भी वन होता है, सेकंड का मोड भी वन होता है, डॉट प्रोडक्ट में कोस आ रहा था तो कोस के साथ उसका एंगल आ जाएगा, एंगल क्या है आपके पास गैमा टू। देखें जैसे यहाँ पे था, इन दोनों के दरमियान गैमा टू एंगल था, डेट्स वाई जब इनकी डॉट प्रोडक्ट लेंगे इन दोनों का मोड तो वन हो जाएगा लेकिन एंगल आ जाएगा कोस गैमा टू। जब हम इन दोनों Vector की डॉट प्रोडक्ट की बात करेंगे, इन दोनों की भी डॉट प्रोडक्ट वन हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे जो एंगल होगा वो बच्चों माइनस साइन के साथ आएगा क्योंकि डायरेक्शन आपके पास बच्चों ऑपोजिट है यहाँ पे। तो देखिए यही बात मैंने लिखी है यहाँ पे बुक में कि एस टू सरफेस की बात हुई तो कोस गैमा टू आ गया क्योंकि ये दोनों सेम डायरेक्शन में थे। लेकिन जब आपने इसकी बात करनी है यहाँ पे जो कोस गैमा वन आएगा लेकिन इन दोनों के प्रोडक्ट के साथ माइनस साइन आएगा क्योंकि यहाँ पे के की जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट है, जेड एक्सिस के पैरेलल के होता है, जेड एक्सिस ऊपर को था, नीचे वाली सरफेस में के नीचे को जा रहा था। अब इन दोनों टर्म्स की आपने जो वैल्यू निकाल ली है, आप ये वाली वैल्यूज़ जो हैं इसके अंदर पुट करोगे। अब देखिए यहाँ पे बेसिकली हमने एक्स वाई प्लेन को एस की फॉर्म में लेके जाना है। एस की फॉर्म में आपके पास क्या होता है, एक्स वाई की फॉर्म में तो हमने ये टर्म लिख ली है, जब हमने उसको सरफेस की फॉर्म में लेके जाना है, सरफेस की फॉर्म में ये वाली टर्म जो है वो के इंटू यूनिट Vector की इक्वल होती है। तो अगर मैं इस वाले रीजन के रिस्पेक्ट से इसकी सरफेस की बात करूँ, टू सरफेस है तो सेकंड सरफेस एस टू आ जाएगा, डबल इंटेग्रल आ जाएगा, कंपोनेंट ए थ्री आ जाएगा। इसके रिस्पेक्ट से जो चीज़ वहाँ बन रही थी के डॉट एन टू थी, आपने वो लिखी, साथ में बता दिया डी एस टू की बात हो रही है। इस तरह अगर मैं ए थ्री सरफेस के रिस्पेक्ट से उसका डबल इंटेग्रल की फॉर्म में लिखूँ तो डबल इंटेग्रल एस वन के रिस्पेक्ट से आ जाएगा क्योंकि यहाँ एफ वन की बात हो रही है, माइनस साइन आ जाएगा क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में थे और ये टर्म आ जाएगी। हमें बच्चों इन जनरल ये वाली टर्म चाहिए, इन जनरल ये वाली टर्म में हमारे पास ये दोनों टर्म्स हो रही हैं आपके पास ऐड हो रही हैं, तो इसकी जगह पे अगर मैं इसकी वैल्यू लगाऊँ तो ये टर्म बन जाएगी, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, इस टर्म की जगह पे इसकी वैल्यू आ जाएगी।
अब देखें, अगर कोई भी एक सरफेस एस वन है और एक सरफेस एस टू है, ये दोनों ऐड हो रही हैं, ऐड हो गए टोटल इन जनरल पूरी की पूरी सरफेस एस में चेंज हो जाएगी। तो बजाय इसके मैं इसको कंपोनेंट की फॉर्म में लिखूँ, मैं इसको डायरेक्ट एक यूनिट Vector की फॉर्म में लिख सकती हूँ कि दोनों मिलके कंप्लीट एस बनाते हैं और एन वन एन टू को बेसिकली इन जनरल हम एन लिख सकते हैं। तो यहाँ से देखिए आपके पास वही चीज़ बन जाएगी जो चीज़ आपने शो करवानी थी। तो आप कहोगे थर्ड पार्ट के लिए ये चीज़ शो हो गई है। सिमिलरली आप कहोगे जब हमने वाई जेड और जेड एक्स प्लेन की बात करनी है तो वन के रिस्पेक्ट से आई के साथ डॉट प्रोडक्ट आएगी, टू के रिस्पेक्ट से जे के साथ आएगी, क्योंकि जब हमने थर्ड के रिस्पेक्ट से किया तो के के साथ आई थी। सिमिलरली कहने के बाद आप तीनों इक्वेशंस को बच्चों ऐड करोगे, तीनों इक्वेशन को ऐड करोगे तो आपका थ्योरम का प्रूफ कंप्लीट हो जाएगा, जो चीज़ बच्चों आप लोगों ने प्रूव करनी थी। अब उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है rectangular form Gauss divergence theorem की। रेक्टेंगुलर फॉर्म में क्या होता है आपके पास बच्चों, मैंने लास्ट टाइम भी जिस तरह स्टोक्स की करवाई थी, जस्ट आपने जो एन यूनिट Vector था उसको आपने डायरेक्शन को साइन की फॉर्म में ले लिया था, एन वन कॉस अल्फा होता है, एन टू कॉस बीटा होता है, एन थ्री कॉस गैमा होता है, बाकी सारी की सारी वही टर्म्स रखी थी। तो यहाँ पे भी यही काम करोगे, बाकी सारे का सारा ट्रिपल इंटेग्रल वही रहेगा, लेकिन डबल इंटेग्रल के अंदर एन की जगह उसकी वैल्यू लगा के डॉट प्रोडक्ट ले लोगे और कह दोगे रेक्टेंगुलर फॉर्म में आपके पास ये टर्म इसकी इक्वल आती है।